ताज़ा तरीन खबरों के लिए Prime News24 को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएँ।
नमस्कार, मैं निकिता और आप देख रहे हैं Prime News24. उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा के थाना गजरौला पुलिस ने पांच ई रिक्शा लूटने वाले ग्रुप के पांच अभियुक्तों को गिरफ्तार करके मीडिया के सामने पर्दाफाश अमरोहा पुलिस कार्यालय में किया, जिनके पास से लूटी गई ई रिक्शा, बेची गई ई रिक्शा की तीन बैटरी और दो चाकू बरामद हुए हैं। आपको बता दें कि बीते दिन मुबारक पुत्र मंजूर निवासी ग्राम सकरपुर थाना रजबपुर अमरोहा द्वारा थाना गजरौला में तहरीर दी कि मैं कस्बा गजरौला में ई रिक्शा चलाता हूं। दिनांक 9 फरवरी 2020 को दो व्यक्ति चौपाला अहरोला तजवन जाने के लिए बैठ गए थे। रास्ते में दोनों व्यक्ति मेरा ई रिक्शा लूटने लगे। मेरे विरोध करने पर मेरा गला दबा दिया, जिससे मैं बेहोश हो गया। घटना की गंभीरता को देखते हुए अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु थाना गजरौला पुलिस द्वारा चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान कुमराला रोड से दो अभियुक्त दीपक उर्फ दीपू पुत्र महेश कुमार ग्राम अटारी मरीदपुर थाना गजरौला अमरोहा और अजय सैनी पुत्र मेघचंद ग्राम सहेलिया थाना हसनपुर अमरोहा को गिरफ्तार किया गया, जिनके कब्जे से दो नाजायज चाकू बरामद किए गए। पूछताछ में वादी द्वारा पहचान लिए जाने पर गिरफ्तार अभियुक्त गण ने बताया कि हम दोनों ने मारपीट कर ई रिक्शा लूट लिया था, जिससे हमने दस हजार में योगेश यादव पुत्र सौदास यादव निवासी मुरैठा थाना धनारी जनपद संभल को बेच दिया। वह ई रिक्शा की दो बैटरी पैंतीस रुपए हजारी जाटव पुत्र शिवचरण सिंह व डालचंद पुत्र सुमेर निवासी गण ग्राम नारायणपुर थाना डिडौली जनपद अमरोहा को बेच दी। एक बैटरी हमारे पास है। गिरफ्तार अभियुक्तों की निशानदेही पर अभियुक्त गण योगेश यादव, हजारी जाटव, दालचंद उपरोक्त को गिरफ्तार करें। रिक्शा में तीन बैटरियां को बरामद किया है। इससे संबंध में कार्रवाई की जा रही है। Prime News24 के लिए अमरोहा से काविंदर सिंह की रिपोर्ट।
विवेचना के दौरान सभी पांच अभियुक्तों की ई रिक्शा की और बैटरी जो भी गायब हुई थी सब बरामद कर ली गई है। इस तरह से इस अभियोग का बहुत शीघ्र ही सफल अनावरण कर लिया गया है। इसके लिए एस एच ओ गजरौला बधाई के पात्र हैं।
क्या क्या?